नमस्कार साथियों, जैसा कि आपको ज्ञात है जो कि इस समय सारे टीचर ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों से क्लास ले रहे हैं और ऑनलाइन और ऑफलाइन में एक मेजर जो कमी है blackboard की, जैसे बच्चा ऑनलाइन में ज़्यादातर हम वन वे होते हैं, यदि टू वे इसको बना दिया जाए तो और भी इंटरेस्टिंग हो जाता है। जैसे बच्चे की कोई क्वेरीज होती है तो उस टाइम में हम ऑफलाइन की क्लास में उसको blackboard पे सॉल्व करते हैं और इससे बच्चा समझ पाता है, जो अपनी परेशानी है उसको बता पाता है। तो इस तरह से यदि हम ऑनलाइन का भी क्लास में यूज करें blackboard का तो काफ़ी मज़ेदार होगा। तो आइए हम सीखते हैं how to use blackboard in your online class. Blackboard का यूज ऑनलाइन की क्लास में कैसे करें, तो उसके लिए आपको सबसे पहले आप जैसे गूगल मीट लेते हैं, गूगल मीट पे आप लोग क्लास लेते हैं, गूगल मीट हो गया या फिर जूम हो गया, इस पे लेते हैं। तो शेयर स्क्रीन के, के तहत आप बच्चों को डिस्प्ले कर सकते हैं blackboard, जैसे मैं आपके सामने कर रहा हूँ। इसके लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना होगा। जैसे प्ले स्टोर में गए, प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पे लिखिए, टाइप कीजिए my view board. यहाँ पे जैसे मेरे सर्च ऑप्शन में है my view board, तो इसको सर्च, इसको यूज किए, खोले। अब मेरा अपडेट मांग रहा है। यदि आप इंस्टॉल कर लिए तो इंस्टॉल करने के बाद सबसे पहले आपको जो स्क्रीन आएगा इस तरह का स्क्रीन आएगा ओपन करने पे। उसके बाद आपको कुछ इन्फॉर्मेशन भरनी होगी और जीमेल अकाउंट भरना होगा, और जीमेल अकाउंट भरने के बाद भी ये ऐसे ही दिखेगा। इसके बाद आपको क्या करना है, आपके जीमेल अकाउंट पे आप जीमेल पे जाएंगे, जीमेल पे लॉगिन करेंगे तो आपको एक एक्टिवेशन लिंक मिलेगा, इसका white board my view board का एक्टिवेशन लिंक मिलेगा। उस लिंक पे जा कर के क्लिक करना है, क्लिक करना है तो ये क्लिक करते ही वो एक्टिवेट हो जाएगा आपका साइट। तो इसको एक्टिवेट कर लेने के बाद आप जब एक्टिवेट कर लेंगे तो फिर अपने मोबाइल को रीस्टार्ट करेंगे। रीस्टार्ट करते ही आपको जैसे यहाँ पे इसका लोगो देखिए, ये लोगो आपको दिख जाएगा माई white board का एक my view board कर एक white board नाम से इसमें दिख जाएगा। और इसको जैसे ही ओपन करेंगे तो इस तरह से आपको ओपन पेज ओपन पेज दिख जाएगा। फिर से मैं दिखाता हूँ। ये इस तरह से आपको वाइट white board का इनिशियल पेज खुल जाएगा और इनिशियल पेज खुल खुल जाने के बाद आप को यहाँ पे ईमेल का ये आएगा तो इसको आप क्रॉस कर दें, सिंपल सा क्रॉस कर दें तो ये चला जाएगा। अब यहाँ पे आप क्या-क्या कर सकते हैं, देखिए यहाँ पे एक तो आप जो भी स्क्रीनशॉट लिए हैं, जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट्स है, तो यहाँ पे देखिए कैमरे से तो ये आपको लोगो दिख जाएगा डब्बा। उस डब्बे में आप जैसे यहाँ पे कैमरे से आपको खींचा हुआ जो भी फोटो है वो फोटो यहाँ पे आप पोस्ट कर सकते हो। जैसे ये इसको डबल क्लिक करना है, डबल क्लिक करते ही यहाँ पे ये खुल जाएगा और यहाँ पे एक क्रॉप का बटन भी दिखेगा। इसमें ये कॉपी है, डिलीट है, कितना काट कर कट कर सकते हैं, ओवरलैप है, तो बहुत सारे कर सकते हैं। हाइपर लिंक आपको जोड़ना है तो ये हाइपर लिंक भी इसमें है। अब इसको यदि देखिए ये आगे फ्रेम में चला गया तो इसमें बहुत कम मतलब ऑप्शन कम हो जाएगा। इस ये देखिए यहाँ पे ये क्रॉप वाला बटन चला गया, यहाँ पे दिख रहा होगा क्रॉप वाला बटन चला गया। जब एक ही फ्रेम में लाएंगे इसको, एक ही फ्रेम में इसको यदि हम रखते हैं तो ये आ, पूरा का पूरा एक ही फ्रेम में रखते हैं तो क्रॉप वाला बटन दिख रहा है। तो क्रॉप वाले के बटन से आप जैसा मर्जी वैसा कर सकते हैं, जितना छोटा करना चाहे छोटा कर सकते हैं। फिर उस फिर उस देखिए यहाँ पे एक ये लिखा हुआ एरो बना हुआ है, तो इसको टच करेंगे और उस लाइन पे उस पे जा कर के ऐसे ऐसे कहीं पे भी करेंगे उसके आसपास तो ये उसका खुल जाए, वो सेलेक्ट हो जाएगा। और इसको चाहे आप रोटेट कर सकते हैं, चाहे तो आप बड़ा छोटा कर सकते हैं। तो इसको हम वैसे ये पे, इसका साइज घटा बढ़ा सकते हैं। अब हमारे पास ये पेज कितना बड़ा है वो देखते हैं। अब ये कि यहाँ पे हमारे पास हाथ का निशान बना हुआ है, तो उसको हम यदि ऐसे करते हैं, देखिए हम इसको छोटा करना चाहें तो कितना परसेंट तक छोटा कर सकते हैं, दस परसेंट तक हम छोटा कर सकते हैं। इसको बड़ा करना चाहें तो उसी से हम चार सौ परसेंट तक बड़ा कर सकते हैं। और साथ ही आपको लगता है जो कि पेज कम पड़ गया तो आप इसको हाथ पे ले जाए निशान और फिर आग ऊपर की ओर नीचे की ओर जहाँ जैसे मर्जी है खींचिए आगे पीछे, इस तरह से आपको जितना मर्जी उतना बड़ा पेज आप ले सकते हैं। फिर आप उसको छोटा करके पूरे एक ही फ्रेम में लेकर के दिखा सकते हैं। अब रही बात इसको हम और क्या-क्या यूज कर सकते हैं, तो देखिए अब इसको हम यदि डिलीट करना चाहें, डिलीट हो गया। अब यहाँ पे हम ये टी बना हुआ है, टी पे जाएंगे तो ये इससे आप जैसे टी पे जाएंगे तो आप का टेक्स्ट बॉक्स खुल जाएगा और उस पर आप टाइप कर सकते हैं जैसे मर्जी। इसका कलर चेंज कर सकते हैं, सेलेक्ट कीजिए और कलर में कलर चेंज कीजिए, बैकग्राउंड चेंज करना है बैकग्राउंड चेंज कीजिए। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। और फिर यदि उसी में आपको कुछ काट और ऐड करना है, लिखना है, तो फिर आप जो यहाँ पे जो रेक्टेंगुलर बॉक्स दिख रहा है तीर लगा हुआ, तो उस पर जाइए, क्लिक कीजिए और उसके आसपास क्लिक कीजिए। आप फिर इसके अंदर क्लिक कीजिए तो ये आप वहाँ पे आप और टाइप कर सकते हैं। ठीक है, इस तरह से। अब इसमें हम और भी गूगल सर्च भी कर सकते हैं। यहाँ पे गूगल सर्च का भी बटन है, गूगल सर्च भी कर सकते हैं। आपको गूगल सर्च करना है उसका सर्च कर सकते हैं। ठीक है, अब ये गूगल सर्च हो गया, जो टाइप करना चाहे टाइप। अब इसके बाद ये जो आप देख रहे हैं इस तरह का बॉक्स लोगो, तो इसको क्लिक करेंगे तो बहुत सारे इसमें शेप बने हुए, वो शेप को आप यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं। जैसे ट्रायंगल पे हमने किया, ट्रायंगल हमने ड्रॉ कर दिया, ठीक है, और बैक पे जा सकते हैं। अब आ, उसके बाद इधर थ्री डी पे क्लिक किए तो थ्री डी वाला ये सारे फिगर जो यूजफुल फिगर है उसको यूज कर सकते हैं। उसके बाद इस तरह की लाइनें हम यूज कर सकते हैं, इसका कलर मोटा छोटा बड़ा इस तरह से हम इसको यूज कर सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पे आपके पास ये भी बना हुआ रबड़, आप रबड़ से मिटा सकते हैं। ये पेन है, पेन से आप लिख सकते हैं, पेन से जितना मोटा लिखना चाहे मोटा, या पतला लिखना चाहे तो पतला यूज कर सकते हैं। देखिए ये हम लिखना चाहें और भी छोटा यूज करना चाहे तो छोटा भी यूज कर सकते हैं। हाँ, इसको लिखने के लिए कोई एक्स्ट्रा ज़रूरत नहीं होती है, सिर्फ हाथ से भी लिख सकते हैं। नहीं तो मार्केट में इस तरह के यदि मार्केट में जाएंगे तो यहाँ पे देखिए हम टाइप करते हैं stylus pen, S T Y double L U S, stylus pen. तो इस तरह के पेन आपको मार्केट में दिख जाएगा। ये पेन देखिए, इस तरह के पेन मार्केट में दो से दस से पचास रुपये में मिल जाता है मार्केट में। कहिएगा जो कि हमें लिख आ, स्क्रीन पे लिखने वाला रबड़ चाहिए, पेन चाहिए तो ये मिल जाएगा। ये पेन आपको यहाँ पे ऊपर में इस तो वो लगा होता है, स्क्रीन लगा होता है, तो उससे आप उसको यूज कर सकते हैं और उसका इस्तेमाल आप पे उससे लिख सकते हैं। और पेन आप रखते ही हैं जेब में, तो इसका पेन की तरह यूज भी हो गया और आप इसका यहाँ भी यूज कर सकते हैं। वैसे आप हाथ से भी लिख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे कितने पेज हम जोड़ सकते हैं, तो यहाँ पे देखिए एक प्लस का निशान बना हुआ है, तो इस प्लस के निशान पे जाएंगे तो दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सात, जितना मर्जी यूज कर सकते हैं। आप कौन से पेज पे जाना तो एरो लग रहा हुआ, एरो की तरफ जाएंगे तो बैक की तरफ पीछे वाला पेज आ रहा है और आगे की तरफ जाएंगे अगले वाले पेज पे आ रहा है। यहाँ पे आ, एक blackboard और एक बच्चा बना हुआ है, तो इस तरह से इसको आप क्लिक करेंगे तो सीधे हॉरिजॉन्टल एक ही में आ जाएगा। इसको चाहें तो इस बार को आपको लगता है जो कि आप कहीं और सेट करना चाहें तो इसको आप कहीं और सेट कर सकते हैं। यहाँ से इसको यहाँ जो एरो लगा हुआ है इसको ले जा करके आप कहीं और यूज कर सकते हैं, इस तरह भी यूज कर सकते हैं। तो इस तरह से आप जिस तरह से सहूलियत लगे उधर से आप कर सकते हैं। ठीक है, अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।